तो बच्चों जैसा कि आप चान रहें इस समय हम पढ़ रहें कच्छा सा नौ की एंसी आर्टी मैदना तो कक्चनों में आज आपका 7.3 का लाइश्ट कुश्चन है आप सब को पता है एक्सरसाइज 7.3 यह कुश्चन नमबर 4 है और 5 भी हम बताएंगे फिर एक्सरसाइज खत और CF एक तिरभूज EF के दो पराबर सीर्सलंब हैं BE यह और CF सीर्सलंब मतलब बोलता है altitude है ठीक है एक ट्राइंगल के यह equal altitude है आगे क्या कहता है RHS सरवांग समता नियम का परियोग करके सिद्ध की जिए कि ABC एक आईसोसेलेस होता है ना समदुबाहू को क्या बोलते हैं ह है ना मतलब इसे हमें प्रूब करना यह समदुबाहू तिर भूजए कहने का यह मतलब है कि हमें यह सिद्ध करना की ABC बराबर है ठीक है सम्दुबाहू का मतलब भाई दो भूज़ा बराबर होती है है और यह RHS-Sरवंग सम्ता नियम सर्भाहू सम्ता तिर्पल एस सर्भां नाइन्थ की महत पढ़ पाए नीचे राड लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा बिर्कुल फ्री में होता है कर लो भी तुरन चलो इसमें हम क्या करेंगे यहां पर हल लिखेंगे उपर साइड से देखो यही से हल करेंगे जगा थोड़ा कम है है समय करेंगे ठीक है वा धह 12 में तो दिया हुआ लिखने है हमा सिध्ध हरना है सबसे पहले लिखेंगे सिध्द करना है क्या गया में सिद्ध करना है कि ईवी बराबर शीन bir क्यों कोया ऐसा ट्राईंगल लेंगे इसमें यह भूजा भी कबर हो जाए यह भी कबर हो जाए तो हम एक ट्रेंगल लेंगे B E C और एक ट्रेंगल लेंगे यह कौन सा इधर वाला लें बराबर हो गया तो लिखो C F B एक ले लिए लिए C F B मतलब एक इधर एक इधर ठीक है छो लिखो तर्बूच B C E एक तो बिए सी और तीर भूज कौन सा दूसरा ले लोगे वह एक तो गया दूसरा ले लो cfv cfp इदर वाला cfb में या फिर से इधर दिख रहा क्लियर ना इसमें तो कोई परिसानी नहीं ना ठीक है दिख रहा है थोड़ा सा कट रहा है ना मैं उसा ही कर देता हूं यह लो टैंसन मतलो बस हो गया उसके उधर मैं नहीं लिखने वाला हूं चलो देखो ध्यान दो यहां सुरू करो सारी बी इसी यह जो रेखा है यहां पर आके मिल रही है इसमें और तिर्भूच दूसरा वाला अगर आप देख लो cfb वाले में जो है उसमें आपको क्या मिल रहा है कॉन f और e बराबर है क्यूं अब तुम कहो कि कह बराबर है बहिया यह कॉन जो बन रह ही है अगर यह लाइन इंतने सीधा है चुक्ष्टेंट घंड啊 मतलब यह नभबबना रहा है वो लो कि नहीं सब्सक्राइब बना रहा है ना C F V यानि कोण V F क्या है 90 है और यह altitude है मतलब यह एकदम सीधा है एकदम सीधा है यानि यह भी क्या कर रहा है बावू 90 बना रहा है बना रहा है ना तो यह और यह अगर आप लोगे तो यह दोनों कोण बराबर हैं लिखो एंगल C F V एकवल एंगल B E C ठीक है यह बीच में पढ़ना चाहिए चाहिए तो तुम लिख तो C E V लेकिन C E V उल्टा पढ़ रहा है तो B E C लिखो एंगल B E C ठीक है यह दोनों बराबर हैं क्यूं बराबर हैं रीजन हो जाएगा अगर इसमें आप धियान दो तो B C बराबर C B है अब यह B C कौन सी बला है यह नीचे वाले भूजा अगर तुम यह ट्राइंगल लेते हो कौन सा B वहां कौन सा लेते हो पहले B, E, C न B, E, C लेते हो तब भी तुम इसको यह उज़ कर रहे हो B, C को न B, E, C में यह आ रहा है ना नीचे वाला भूजा और अगर तुम दूसरा लेते हो C, F, V C, F, V तब भी यह बुजाई हो रही मतलब दोनों में है ना तो तुम लिखोगे किसमे भाई एक के लिए B, C हो जाएगा इधर से जो गिनते उसके लिए C भी हो जाएगा तो तुम यहां लिखोगे B, C इक्वल C, B रीजन लिखोगे common है क्या है? common है बहुत ही आसान एकदम सिंपल सा question है अब आपको दो चीजे मिल गई अब इसमें एक चीज हम और खोजेंगे देखो B, E, C, F के बराबर है काहे लिए B, E, C, F के बराबर है देखो बराबर काहे लिए है? दिया है अब तुम कहोगे दिया कहा है? question बढ़ो कहरें, B, E, C, F एक तिरबुज के बराबर सिर्सलंब है इक्वल एल्टिट्यूड है भाईया ये सिर्सलंब बराबर हो? करेंगे सिंपल सी बात लिखो B, E, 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 C, F ठीक है? B, E के इसके बराबर है? बढ़ो C, F, के बराबर है मिल गया आपको क्या क्या मिल गया एक बूजा बराबर हो गई है यह क्या है यह करण था बूजा नहीं थी बूजा मत मानना इसको बच्चा देखो अभी कौन सी लाइन मैंने आपको बताया था बी-सी यह करण नहीं है तो बूजा है लेकिन इसमें देखो अगर तुम ध्यान दो तो इसमें क करड़ कोमन है विसी और सी भी कौन सा हाई ये करड़ ही तो होगा सुरी कि एक मिनट देखो यह एकदम सीधा है तो क्या होगा यह लॉं होगा अरे यार समकॉंट सिर्बूझ ऐसे बनता एक नहीं देखो यह मत सोचना यह करड़ होगी नहीं चुकि में तो हमारा तिरभूज यह है ना यह यह करड़ होगी यानि यह क्या है करड़ है तो तुम ऐसा कह सकते हो इधर साइड से देख लो मैं इधर तुमको सुझा दे रहा हूं यह क्या है कौन है यह क्या है कौन है न मतलब सम कौन है लिखा या निफ्बें यह दोनों क्याि नभे थे यहां पर लिखोंगे न है मतलब यह रइटक एंगल है यह करण मिल गया मन्लब L हाँ करण को एक बोलते हैं क्या हाँ हाइपोटेनियस ऐसे कुछ बोलते हैं इंगलीज में न बोलते हैं बाई वी सी बराबर से भी वाला एच न और यह जो है यह बराबर भुजा है अलिट्यूट दिया था यह मतलब यह सै यह बताओ आर एच एस सरबांग समता नहीं हमसे सरबांग सम हो जाएंगे तिर भुज की नहीं हो जाएंगे ना नीचे तुम लिखोगे लिखो आता हा तिर भुज यह मिटा दो जो मैंने इधन लिखा है और कोई बच्चा वीडियो छोड़के मत जाना नहीं समझ में कुछ नहीं कमेंट करो मैं फिर से बताऊंगा वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करना आएगा थोड़ा फट टफ है यह लेकिन सोचो कि हम छोड़ दें तो कुछ नहीं आएगा याद रखना मेहनत करी तब ही आएगा चलो लिखो अब यह दोनों तुरू सरबांग सम होगे के लिखो बाई अर एकशे स रूल हींदि मीडियम और लिख देंगे क्या लिखेंगे है नियां फिलिग देना बस हो गया अबिया है तो यह सरबांग सम होगे लेकिन मुझे यह नहीं करना था अभी तो हमारा उतर नहीं आया हमें तो यह करना था को सरी यह एक को एसी के बराबर करना है हमने यह ट्रैंगल मतलब जिवे मैं हाथ रखाऊं यह और यह अगर मैं सरवांगसम कर दिया तो क्या होंगे भाई साहब दोपन्गत कौर्ण है बराबर होते हैं उनों होते हैं दिखो फिर नीचे दिख रहा है कि नीचे डिख रहा त Ob shaky दिख रहा है कि या टीधिर वीडियो को टच करके स्क्रीन उखे लो और से लिक्षा बैस लिख अब देखो यहां पे ध्यान दो क्या करना है देखो उसको मैंने मिटा दिया लेकिन मुझे यह दिखाना जरूरी था इसलिए मैंने उपर फिर से लिख दिया अभी-बी मैंने प्रूब किया कि कोन के संगत कोंड मतलब करॉस्पांडिंग एंड कर्सपांडिंग जो साइड होते है इक्वल होते हैं तो बहुत है इसी करम में हमने यहां से देखो भी-ई-ई-ई-इ-व और CFB को का इंग्रेंस कर दिया तो एंगल भी एंगल सी बराबर होंगे क्योंकि यह क्रॉस्पॉंडिंग एंगल है है न तो इस तरह से यह BCE एक्कॉल हो जाएगा CVE के बाई CPCT CPCT नहीं जानते हो कमेंट करना मैं आपको बताऊंगा CPCT का लिंक आपको मिल जाएगा कमेंट में कमेंट करना डिस्क्राइब कर दिया जाएगा CPCT क्या होता है ठीक है और आपने यह भी पढ़ा था CPCT में कि अगर यह कौण बराबर हैं कोई भी दो कौण किसी भी सरवांगसम तिरभूज में अगर कोई दो कौण बराबर हैं तो उनकी जो सम्मुख भूजाएं होती बच्चा वो भी बराबर होती है पढ़े हो ना क्रस्क्रन जबंराख की सितनी फिराफिकल थे टो बदर लाद सम्ट कर बताना अगर आपको कहीं कोई डाउट नहीं संकोच कमेंट करो हम आपको बताएंगे और हाँ इस वीडियो को अपने साफ आठियों में जरूर सेयर करना बिल्कुल टैंस अनमत लेना सब कुछ आएगा यूटूब पे मैथ आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को खूब सेयर करना होगा जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतनी जल्दी हम आपको यूटूब पे पूरा कोर सुपलब्द करवाएंगे